आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ वेज cheese macaroni की recipe, super tasty delicious veg cheese macaroni की रेसिपी। बहुत ही कम समय में बना करके हमने इसे तैयार किया है। ये macroni ना बच्चे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम इस super tasty delicious veg cheese macaroni की रेसिपी को बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं। वेज cheese macaroni बनाने के लिए गैस पे यहाँ पे हमने एक बर्तन में पानी उबलने रख दी है। साथ में वन टेबल स्पून तेल और हाफ टेबल स्पून नमक ऐड किया है। अब यहाँ पे हमने एक कप macroni इसमें डाल दिया है। एक बार हम इसे मिक्स करेंगे और macroni में उबाल आने का वेट करेंगे। और ये आप देख सकते हैं macroni में उबाल आ चुकी है। इस प्रोसेस को करने में आपको चार से पाँच मिनट का समय लग जाएगा। और ये लीजिए macroni हमारी अच्छे से हो चुकी है। गैस के फ्लेम को ऑफ करेंगे और एक बर्तन में यहाँ पे हमने छन्नी लगाया है। सारे macroni को इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा इसके ऊपर पानी डाल देते हैं ताकि macroni एक दूसरे में चिपके ना। अब यहाँ पे हमने गैस पे एक पैन रखा है। टू टेबल स्पून इसमें तेल और छोटी सी क्यूब Butter की डाली है। एक मीडियम साइज में बारीक कटी हुई प्याज इसमें ऐड किया है। चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम दो से तीन मिनट भून लेंगे। अब यहाँ पे हमने एक मीडियम साइज में बारीक कटी हुई टमाटर इसमें ऐड किया है और एक बारीक बारीक कटी हुई हरी मिर्च इसमें ऐड किया है। साथ में थोड़ी सी हमने Corn ली है। मिर्च की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं अगर आपको तीखा पसंद हो तो। सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए इसे दो से तीन मिनट कवर करेंगे ताकि टमाटर अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। और ये लीजिए, दो से तीन मिनट के बाद हमने ढक्कन हटाया और इसमें हम थोड़ी सी फ्रोज़न मटर इसमें डाल देंगे और इसे चलाते हुए सारी चीज़ों के साथ मिक्स करते हुए इसे हम भूनते जाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे pasta masala. यहाँ पे मैं एक पैकेट pasta masala ऐड कर रही हूँ। बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी है, बनाना इसे बहुत ही आसान है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगती है। मसालों के साथ सारी सब्जियों को मिक्स करते हुए एक से दो मिनट भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे बॉइल्ड किए हुए macroni. Macroni डालने के बाद सारे चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे।
फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे आप ज़रूर से क्लिक करें और कमेंट्स में ज़रूर लिखें कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लग रही है। अब हम इसमें ऐड करेंगे Chilli Flakes. ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो आप ऐड करें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। साथ में डाला है हमने बारीक कटा हुआ हरा धनिया और थोड़ी सी यहाँ पे हमने मोज़रेला चीज़ इसमें ऐड किया है। मैक्रोनी के ऊपर चीज़ हम डाल देंगे और इसे कवर करते हुए बस दो मिनट के लिए रख देंगे ताकि चीज़ जो है ना अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। और दो मिनट के बाद हमने ढक्कन हटाया। ये देखिए चीज़ अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। ये देखिए एक बार इसे हम चला लेंगे। ये आप देख सकते हैं बहुत ही चीज़ी ये बन के तैयार हुई है। एक बार इसे हम अच्छी तरीके से चला लेंगे। ये देखिए सुपर टेस्टी ये बन के तैयार हुई है। ये देखिए कितनी चीज़ी ये बन के तैयार हुई है। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बनाएं। अब चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस पे। और ये लीजिए super tasty veg cheese macaroni बन के बिल्कुल तैयार है। एक बार आप मेरे इस तरीके से ज़रूर बना करके ट्राई कर सकते हैं। बच्चों को ये बहुत ही पसंद आती है। बच्चों को ना अगर थोड़ा बहुत भी चीज़ मिल जाता है ना तो बच्चे बहुत ही पसंद से उसे खाते हैं। एक बार आप मेरे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे आप ज़रूर से क्लिक करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप इस रेसिपी को शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Thank you.